हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Dear Friends में। हम यहाँ पर इलेक्ट्रिकल के PREVIOUS YEAR के क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं। अगर आपने इससे पहले वाली वीडियोस नहीं देखी है तो यहाँ पे आई कार्ड पे आपको सारी वीडियोस मिल जाएगी, साथ ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स और स्क्रीन एंड पे वीडियोस मिल जाएगी, तो आपकी जहाँ से इच्छा आप वहाँ से वीडियोस देख सकते हैं। चलिए चलते हैं आज के हमारे क्वेश्चन पे। क्वेश्चन में हमसे पूछा जा रहा है, at what level of current flow during electric shock death is possible. Question में हमसे पूछा जा रहा है कि, कि वैल्यू क्या होनी चाहिए करंट की जिस पे जो शॉक लगे तो इंसान की डेथ पॉसिबली हो सकती है। तो ऑप्शंस हमारे पास यहाँ पे गिवन है, तो यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा option second, fifty to hundred milli ampere. इतने करंट पे अगर fifty to hundred milli ampere का किसी को करंट लग रहा है तो उस कंडीशन में उसकी डेथ पॉसिबली हो सकती है। ये ऑप्शन सेकंड आपको यहाँ पे राइट हो जाएगा। अगर ऐसा क्वेश्चन बने, जैसे PREVIOUS YEAR का क्वेश्चन है, इस तरह से क्वेश्चन बन चुका है, तो हो सकता है आगे भी इस तरह के क्वेश्चंस बने, तो आपको याद रखनी है वैल्यू fifty to hundred milli ampere. अगर बात करते हैं one to eight milli ampere, अगर इस, इस लेवल का करंट लगता है किसी पर्टिकुलर किसी इंसान को या फिर किसी को करंट लगता है, तो उस कंडीशन में क्या होता है, जो जहाँ पे उसको करंट लगा है वहाँ पे इंजरी होती है और वो अपना मतलब हाथ वहाँ से छुड़ा सकता है, मतलब वहाँ से जा सकते हैं, मतलब अपने आप को जैसे एक झटका लगता है तो अपने आप को छुड़ा सकते हैं उस जगह से। तो one to eight milli ampere पे क्वेश्चन इस तरह से बन सकता है, इसलिए याद रखिएगा। बात करते हैं ten to twenty milli ampere पे, तो जहाँ पे करंट लगता है वो चीज़ डैमेज हो जाती है, आप हाथ नहीं छुड़ा पाते, वो चीज़ जो आपका मस्कुलर जो कंट्रोल होता है वो लॉस्ट हो जाता है इस कंडीशन पे। Twenty to fifty milli ampere पे भी लॉस्ट हो जाता है, लेकिन आप यहाँ पे इंजरी ज़्यादा होती है twenty to fifty milli ampere पे। तो ये थोड़ा सी चीज़ें हैं, इनमें थोड़ा सा डिफरेंट है। अगर इस तरह से क्वेश्चन बन जाए, जैसे कि यहाँ पे बन गया है क्वेश्चन पूछा गया एग्जाम में, तो अगर आगे भी ऐसे क्वेश्चन बन जाएँ तो आपको ये थोड़ा सा ध्यान रखना है। Fifty to hundred milli ampere, option second आपको यहाँ पे राइट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे बात की जा रही है डेथ इज़ पॉसिबल, तो कौन से करंट का जो फ्लो होगा वो कितना होगा, fifty to hundred milli ampere होगा। तो आज के लिए इतना ही। कोई भी डाउट है कमेंट में बॉक्स में बता सकते हैं, जो भी नेक्स्ट वीडियो आएगी उसमें डिस्कस कर लिया जाएगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हम नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद।